नमस्का दोस्तों सब्सक्राइब कर लो बेल कर लो ठीक है और धीमे मत पढ़ो भाई बारह वा क्लास है डेली 25 कोश्चन कर रहा बहुत है इत्ता ठीक है और एक्जाम डेट आने तक एक्जाम तक वा आपको कम से कम मीनिमम यह 45 दिन लगातार चल गया ना तो जोड़ लो कि अब हो रहे हैं तो इससे अचा क्या आजए चानल को सब्सक्राइब करो बेले करो टेलीग्राम जोइन करो जिसमें पीडियम मिल जाती है और साथ मैं आपके अप्लिकेशन पर भी बहुत सारी फ्री क्लासेश चलाई जारी इसमें 20 प्लस डेली फ्री क्लासेश चलने इसक प्लस वाल है ठीक है प्लस को भी नॉल कर सकते हो गुरू टिप्स कोड़ी उज़कर करके 10 परसंट मिल जाएगा इसके लाव अससी का अनकेडमी का मेगा स्कॉलसिप टेस्ट एबरी संडी होता है लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दूंगा गुरू टिप्स कोड़ी उज़क करके इसको आप जरूर दो एवरी संडी आप वन येर का सब्सक्रिप्शन दे सकते हो ससी का इसके लाव पाड़ आपको इसमें स्कॉलसिप बीजी सकते हो और यह देखो रैंक है टॉप वन पे अमित ने आपकिया था सगर अभिनास अनन्द को थार्ड मिला था सुभं कुम यह हमारा कोड है गुरू टिप्स यूज करो 10% का उज़ी सकॉट पर ठीक चलिए सुरू करें कोशन नमबर पहला है ससन नमबर 12 का याता यात को रोकने के लिए याता यात संकेत की रूप में लाल रोसनी का इस्तमाल क्यों किया जाता है इसका अंसर क्या होगा लाल रोसनी का इस्तमाल क्यों किया जाता है क्या अंसर होगा लाल रोसनी की बात करें लाल रोसनी कम भी खरती है यह रहेगी तो यह फैलती कम है ठीक और इस करण से याता याता संकेत के रुप में इसका प्रयोक किया जाता है क्यों नहीं फैलती क्योंकि इसकी तरंग डर्द सबसे दि दूरी से भी आप देख सकते हो तो अपसा नमबर C राइट अंसर हो जाएगा यह सबसे कम भी खरती है इसे लंबी दूरी से भी पहचांग सकते हैं इसके लाव आप यह भी याद रखेगा कि लाल रंग की आविरती कम और तरंग दयाट सबसे अधिक होती है चलिए कोशन नम इसे अधिक तरफ जो केंद्र के की तरफ यह और ध्रिज्या की अनुत सकरे करते है आभी केंद्र बल और यह से विप्रीत कारी करता है अब केंद्री से बाहर की तरब जो कारिकत है उसे अप केंद्र बुल बोलता है अब केंद्री बल का फॉर्मुला भी आपको पता होगा अफ बराबर अफसी बराबर हो जाता यहां वी स्गौइर बायार होता है ठीक चलिए और ज्याना के गा इसी एक कोष्चन आता है कि आप का cycle जो mode होता है वो mode पर cycle जवार mode पर अंदर के और के ओर जुग जाता तो अभी केंदरी बल प्राप्त करने के लिए ठीक है चलने तो गिर जाएगा भईया question number बात करें हमारा 4 4 क्या है 4 है एक flywheel इस थी रवस्था से आरंब कर 10 second में 240 चकर कोड़ी चाल कर लेता है इसका तोरड क्या होगा इसका तोरड क्या होगा ठीक है तो यहाँ पे आतक कोड़ी चाल का फोर्मुला क्या होता कोड़ी चाल इस थी उकल टू omega से डिनोट करते हैं बराबाप 2 pi n प्रती minutes यह होता कोड़ी चाल ठीक इसमें 2 pi 240 बटे 60 यानि कि आपसे ये काटो 64 24 और वह जागा 2 pi और यहाँ पर हो जाएगा 2 pi गोडे 40 हो गया ना 0 0 6 424 2 pi यहाँ पर कितना हो जाएगा 2.2 40 हो जाएगा 6 मिनट में 60 सेटेंड और 2.2 40 हो जाएगा ठिक और इसके बाद यहाँ पर बात करें आपका 2.4 होगा भाई 4 होगा ना ने 40 होगा ठिक चलिए अब यहाँ पर जो हम बात करें अब अगर जो हम बात करें कोडी तोरड का फोल्मूला क्या होता है कुरोडी तुरड आपका होता है omega by t omega कितना है 2 pi into 40 और t कितना आपका 10 ये कटा ये कटा 4 दुनियाठ 8 pi 8 pi multiply pi की value put up करोगे तो इसका answer आजागा 2.51 radian प्रति सेकंड इसको है option number 8 answer होगा ठीक चलिए आगे चलें question number बात कर लेते हैं चंदर्मा की सता पर क्या होता है द्रविमान और भार कम आपक तते है बात की सता पर कर दोनो आप नत्थे कार वार कार कर जाते है option number b a ज़ा होगा 6 के बात करें'. इस्प्रिंग balance इन्मेिवरे शिक्षिद्धा measटा गरता है Spring Balance इन में से कि सिधान पर कारी करता है तो Spring Balance जो होता है Hook के सिधान पर कारी करता है Option number B Hooks Law ठीक याद रखना Hooks Law की बात करें तो यह आपका प्रतिबल अनुकर्मानुपार्थी विकृती के होता है ठीक विकृती के होता है और यहाँ प्रतिबल पराबर E आपका यहाँ पर प्रतिबल बराबर आजाता है E गुड़े विक्रती और E आपका हो जाता है प्रतिबल की विक्रती समान उपाती होता है इसे हुक कानियम कहता है Q7 की बात करें Aeroplane में Fountain Benz साथ ले जाने पर उसकी स्याही रिष्णने लगते है क्यों क्यों रिष्णने लगते है उसकी स्याही इसकी स्याही क्यों रिष्णने लगते है इसका अंजर क्या हो तो Aeroplane में Fountain Benz साथ नहीं ले जाते है क्योंकि Y-Mandee दबाओ जो होती है समुद्र अस्तर से अधिक होता है इसका अधिक होती है तो जो DC आपड़ती होती है डारेक्ट करन्ट होती है वो कंडेंसर से उकरने जादी कंडेंसर की बात करें इसको संधारितर बोलते है इनली में या कपिसिटर विद्धुत परिपत में प्रविक तो दो सिरो वाले होते है क्योंकि नम्पर दस की बात करें एक तार की लंबाई को दो गुना कर दिया जा तो इसकी चालक्ता पर क्या प्रवाव पड़ेगा तार की लंबाई दो गुना करने पर इसके चालक्ता पर क्या प्रवाव पड़ेगा तार की लंबाई दो गुना करने पर एक किलोवाट घंटा किसके बरावर हो तो यह होता है 3.6 into 10 to the power 6 joule के बरावर हो तो इसी में भाई 5 किलोवाट घंटा निकालना है क्या करोगे 5 से मल्टिप्लाई करेंगे ठीक 10 to the power 6 joule 6 joule दिया तो इसको कोई मतला भी नहीं है 5 या 15 हो जाता है तो आपका 5 या 15 है तो 15 से ज ठीक तो 19.8 into 10 to the power 6 joule आएगा तो 19.8 नहीं है तो option नमर ए लगा सकते हो 20 के असपास पस प्श्चन बारे की बाद के एक कूली 13 किलोग्राम की समान को जमीन से एक दिसमलूब 5 मीटर उठा कर अपने से पर रखता है इसके द्वारा किया गया कारे क्या हो इसके द्वारा किय किलोग्राम की समान है जी कितना है दस और उचाई कितना उठा है 1.5 आपका 195 जूल हो जाएगा option नमर इसका A रखता है ठीक एम बराबाद 13, G बराबाद 10, H बराब 1.5 option नमर इसका क्या हो जागा ए तेरा की बात करें बैटरी के संचालन में मूलभूत वैग्यानिक सिधान कौन सा है तो यहां रखेगा इलक्ट्रो लाइट्स का प्रिथिक करन होता है option नमबर C रखता है ठीक है डिसोशिए डिसोशिएशन ऑफ इलक्ट्री इलक्रो लाइट्स ठीक क्वेश्चन नमर 14 की बात करें वायू के बल और वेग को मापने के लिए प्रयोक्ति यंत्र कौ क्यों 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 क्या करता है हमारे सरीर में भी उस्मा निकलती है ना तो हम जो कपड़े पहन लेंगे ऐसे कपड़े जो उस्मा के बैड कंड़क्टर होंगे तो वो हमारे सरीर से जो उस्मा निकलती है उसको बाहर जा नहीं नहीं तो इस प्रकार से कह सकते है उन एक बुरा समवहाँ था है अब बैड कंड़क्टर ओफ हीट है option number B right answer होगा 16 की बात करें एक गेन को पकड़ने के दोरें खिलाडी अपने हाथों को पीछे क्यों खिशता है पता है क्यों फीछे क्यों खिशता है तो इसका याद रखना का गती या momentum momentum कम करने के लिए momentum कम करने के लिए ठीक देखो P बराबर क्या होता है P बराबर समवेक का फोरूं P बराबर M into B ठीक और P बराबर क्या होता है U बराबर होता है वेक बराबर दूरी बटे distance of our time होता है ठीक अब देखो अब देखो जब वो गेंद को हाथ पखड़के पीछे हीचेगा तो इसमें टाइम जादा लगेगा गेंद पखड़ने के लिए हाथ को पीछे के लिए टाइम जादा लगेगा जब टाइम जादा लगेगा तो सम्वेग क्या होगा कम हो जाएगा ठीक तो यह याद रखना टाइम जादा लगेग तो सम्वेग कम हो जाएगा ठीक तो इसको मुमेंटम या कति को कम करने लिए वो हाथ को पीछे लगता है तो मैंने बता है सम्वेग का फॉर्मूला पी बराग में टूबी होता है और वेग बराबद अडिस्टेंस अब टाइम टाइम जाता लगा तो सम्वेग बढ़ा ऑप् स्थियर ही नहीं है तो हमें द्हानी नहीं सुराई देगी ठीक है चन्मा पर साउंद नहीं कर पाएगा क्योंकि साउंड को ट्रेवल करने के लिए मीडीम नोई कि तो जाते है ना शूंतर से बात करते हैं ठेका है तो आप को नहीं सुन पाएंगा अप्स नम बडी अ परकार प्रेशलिकली के दुआयन मिलते हैं तो है हिलियम बनते हैं द्यक ही एक et लीट बढ़त पराप्त करने के लिए उची कूद से पूर्व दोड़ता भई मतलब यहां से यहां था हमको कूदना है तो हम क्या करेंगे भई हम यह इस कूद जाएंगे नहीं हमें और लंबी दोड़ लखाके कूदेंगे तो और दूरी प्राप्त करेंगे तो किसलिए कूदता है वो जड़त्व आफ मोसन गती जड़त्व प्राप्त करने के लिए option number इसका जड़त्व गती प्राप्त करने के लिए option number A ठीक 21 की बात करेंगे क्या भई क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटी हो जाता भई चट्टान को आप मारोगे कि समें उच्छता मुर्जा होती है तो आपके उच्छता मुर्जा की बात करें तो आपका नीला प्रकास याद रखेगा ब्लू लाइट में उच्छता मुर्जा होती ओप्सान सब से ज्यादा उर्जा की बात करें49 मैं नए ध्यान रखिएगा जिसकी तरंधिर्थ कम कि ऑस्की उर्जा ज्यादा उगाण होगी आपका होगे सर जी आप तो गलत बोलना हो बैगनी की तरंगद्याद का मोती भाया बैगनी की होती है लेकिन बैगनी आप्शन में नहीं है न तो विब ग्योर आपने पढ़ा न विब जी ओ ओ विब जी ओ जी ओ आपका बलू हो जाएगा नीला हो जाएगा उपसन नमबर इसका यह रइंसर हो ठीक वेशन नमबर 24 की बात करें तिर्वी Register करने में प्रियोग मिल आई जाती है तो चलते हैं मिलते हैं साथ में जाएं दोस्तों